तो दोस्तों, इस वीडियो में हम देखेंगे कि second phase का जो है वाइंडिंग हम किस प्रकार करते हैं इस Hub Motor में। लेकिन दोस्तों, मोबाइल स्टोरेज फुल होने के कारण जो है second phase का फर्स्ट ग्रुप का जो है वाइंडिंग हम रिकॉर्ड नहीं कर पाए, इसके लिए सॉरी दोस्तों। अब यहाँ पे हम जिस प्रकार से फर्स्ट फेज का जो है वाइंडिंग किए थे फर्स्ट ग्रुप का तीन कॉयल, उसके बाद से जो है हम यहाँ पे पांच स्लॉट हमने छोड़ा था आगे की तरफ। फिर दोबारा जो है हमने सेकंड ग्रुप का कॉयल यहाँ पे बनाया था तीन कॉयल, ठीक है। उसी प्रकार से हमने यहाँ पे second phase का जो है फर्स्ट ग्रुप का कॉयल तीन कॉयल हमने बना लिया है और पांच स्लॉट जो है आगे की तरफ, मतलब दाहिने साइड की तरफ जो है हमने छोड़ दिया पांच स्लॉट, और छठा स्लॉट से जो है हमने यहाँ पे दूसरा ग्रुप का फर्स्ट कॉयल यहाँ पे बना रहे हैं। तो इसमें भी हमें ग्यारह टर्न कंप्लीट करना है और देख सकते हैं कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पे ग्यारह टर्न कंप्लीट करना है। तो दोस्तों, प्रोसेस आपको फर्स्ट फेज की तरह ही है, लेकिन मोबाइल स्टोरेज फुल होने के कारण जो है ये हम रिकॉर्ड नहीं कर पाए, ये थोड़ा सा इसमें प्रॉब्लम हो गया था। तो चलिए दोस्तों, इसमें हम ग्यारह टर्न जो है कंप्लीट कर लेते हैं। ये टर्न हम यहाँ पे देख सकते हैं जिस प्रकार से फर्स्ट फेज में हमने दिया था, ये एंटी क्लॉक में दे रहे हैं अभी, और उसके बाद क्लॉकवाइज, फिर एंटी क्लॉकवाइज तीन कॉयल जो है यहाँ पे सेकेंड ग्रुप में हम यहाँ बनाएंगे। और दोस्तों, यदि चैनल में नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा लें, क्योंकि इस तरीके का जो है वीडियो मेरे चैनल पे आपको लगातार देखने को मिलती रहेगी। तो चलिए दोस्तों, अब इसमें हम ग्यारह टर्न कंप्लीट कर लेते हैं और वीडियो को जो थोड़ा यहाँ फास्ट फॉरवर्ड हमने यहाँ कर लिया है। और जितने भी टर्न दोस्तों आप यहाँ पे देंगे वहाँ पे आपको नोट करते हुए जाना है, एक भी टर्न आपका मिस नहीं होना चाहिए। और वायर को जो है बिल्कुल पतला करते हुए, चिपटा करते हुए कॉइल में डालना है, स्लॉट में डालना है। और दोस्तों, यदि आपने इसका फर्स्ट पार्ट नहीं देखा है तो आप वहाँ पे जाके मेरे चैनल में जाके देख सकते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हैं हमने फर्स्ट यहाँ पे कॉयल जो है सेकंड ग्रुप का हमने कंप्लीट कर लिया है ग्यारह टर्न। अब यहाँ पे हम दूसरा कॉयल यहाँ बनाएंगे, डालेंगे। उससे पहले जो यहाँ स्लॉट पेपर हम डाल लेते हैं। अब इस सेकंड कॉयल को जो है दोस्तों हम यहाँ पे क्लॉकवाइज में घुमाएंगे कुछ इस तरीके से।
मतलब इसमें जितने भी कॉयल आपको बनाने हैं, डालने हैं, वो उसमें आपको ग्यारह टर्न सभी कॉयल में ग्यारह ग्यारह टर्न आपको डालने होंगे। और इसका जो कॉयल की लंबाई दोस्तों हमने जो बताई थी आपको, साढ़े अठारह फीट हमने बनाई है। पच्चीस नंबर कॉपर वायर हमने यूज़ किया है और नंबर ऑफ़ वायर यहाँ पे छः है। छः पीस वायर से हम यहाँ वाइंडिंग कर रहे हैं एक साथ। दोस्तों ग्यारह टर्न जो है हमने यहाँ पे सेकंड कॉयल में भी कंप्लीट कर लिया है। अब यहाँ पे थर्ड कॉयल हम बनाएंगे। ये सेकंड phase का दोस्तों हम वाइंडिंग कर रहे हैं अभी, और सेकंड phase का ये लास्ट कॉयल है। सेकंड phase का सेकंड ग्रुप का लास्ट कॉयल है। और इसी तरह जो है हम यहाँ पे थर्ड phase का भी वाइंडिंग करेंगे सेम टू सेम। और इसका दोस्तों जो फर्स्ट लीड वायर हमने जो निकाला था, छोड़ा था फर्स्ट कॉयल ग्रुप में, फर्स्ट ग्रुप का फर्स्ट कॉयल में जो है आपको वो भी सेंसर के स्लॉट से ही हमने इसका लूप निकाला था, वहाँ से स्टार्ट किया था। फर्स्ट phase का भी जो है लूप हमने सेंसर के स्लॉट से निकाला था और उसके बाद जो है आपका सेकंड phase का जो फर्स्ट लूप है दोस्तों वो भी हमने सेंसर के स्लॉट से निकाला है। और थर्ड phase का भी हम यहाँ जो लूप निकालेंगे दोस्तों वो आपको सेंसर के स्लॉट से ही निकालेंगे। तो ध्यान देने वाली बात यह है कि जितना भी लूप यहाँ पे निकला है आपका फर्स्ट में, वो सेंसर के स्लॉट से ही निकलेगा। तो चलिए दोस्तों अब इसमें भी हम यहाँ पे लास्ट कॉयल बना लेते हैं और हम दूसरी वीडियो में देखेंगे कि थर्ड phase का वाइंडिंग किस प्रकार करते हैं। दोस्तों जो Hub Motor होता है अपना, वो वाइंडिंग करना भी दोस्तों आसान ही है, लेकिन आपको ध्यान ये रखना है कि इसका जो डाटा है वो परफेक्ट तरीक़ा से निकल सके और उसे नोट कर सकें आप। जब तक आपको डाटा पता नहीं होगा तब तक वाइंडिंग करने में आपको जो है थोड़ा सा यहाँ प्रॉब्लम हो सकता है। इसीलिए डाटा और इसका जो प्रोसेस है दोस्तों किस स्लॉट से आपको शुरू करना है, कहाँ पे ख़त्म करना है, कितना स्लॉट छोड़ना है, वो सारा बात जो है आपको मालूम होना चाहिए। जब तक आपको मालूम नहीं होगा तब तक आपको जो है ये Hub Motor WindingBldc नहीं हो सकता है और नहीं कर पाइएगा। इसीलिए जो इसका डाटा सर्वप्रथम जो है हमने तीन वीडियो इसका जो है हमने बनाया था, जो किस प्रकार से हम डाटा निकालते हैं। यदि वो वीडियो अभी तक आपने नहीं देखा है तो मेरे चैनल में आप जाके देख सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे हमने इसमें भी ग्यारह टर्न जो है कंप्लीट कर लिया है, कुछ इस तरीके से देख सकते हैं। तो यहाँ पे अभी आपको दो स्लॉट यहाँ इस साइड और दो स्लॉट ऊपर और दो स्लॉट नीचे यहाँ पे खाली है, जबकि इसके आजू बाजू में जो है आपका एक एक स्लॉट जो है आधा आधा भरा हुआ है, आधा खाली है। तो उसी में जो है हम यहाँ पे थर्ड फेज का वाइंडिंग करेंगे। दोस्तों अब दूसरे वीडियो में हम देखेंगे।